हेलो एवरीवन, Drishti IAS के ऑडियो आर्टिकल प्रोग्राम में एक बार फिर से आपका स्वागत है और मैं हूं आतिफा। तो आज हम बात करेंगे यूनिवर्सल बेसिक इंश्योरेंस, ये संक्षिप्त में UBI की। आज का ये आर्टिकल द हिंदू में प्रकाशित लेख making out a case for the other UBI in India के सारांश पर आधारित है। इस आर्टिकल में टीम दृष्टि के इनपुट्स भी शामिल है और ये आर्टिकल सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र दो के सामाजिक न्याय खंड से जुड़ा है। तो चलिए लेख की शुरुआत करते हैं। कोविड महामारी ने दुनिया भर में मानव समाज से जुड़ी सभी अनिश्चितताओं को उजागर करने में अहम भूमिका निभाई है। इसकी प्रमुख लहरों से उपजी अर्थव्यवस्थाओं के बाद जैसे ही सामाजिक सुरक्षा का महत्व लोगों के जहन में आना शुरू हुआ, दुनिया भर के नीतिगत पैरोकारों और नीति निर्माताओं के बीच UBI यानी यूनिवर्सल बेसिक इनकम पर बहस फिर से शुरू हो गई। UBI को लेकर लोगों का मानना है कि ये देश की गिरती अर्थव्यवस्था, लोगों के बीच घर कर रही आय अनिश्चितता और बुनियादी जरूरतों का सिकुड़ता ढांचा जैसी समस्याओं के लिए रामबाण साबित होगा। हालांकि एक और UBI है, यूनिवर्सल बेसिक इंश्योरेंस, जिस पर कई भारतीय जानकार सुझाव दे रहे हैं। इसे लेकर जानकारों का कहना है कि यूनिवर्सल बेसिक इंश्योरेंस को भारतीय संदर्भ में अपनाने पर विचार किया जाना चाहिए। महामारी थमने के बाद भी स्वास्थ्य चुनौतियों का जो दायरा बढ़ता जा रहा है, उसे देखते हुए यूनिवर्सल बेसिक इंश्योरेंस पर फिर से बहस शुरू हो गई है। इससे जुड़े हुए कई पहलू हैं, जैसे यूनिवर्सल बेसिक इंश्योरेंस क्या है, सामाजिक सुरक्षा के लिए डिजाइन अन्य स्वास्थ्य बीमाओं से ये कैसे अलग है, ये यूनिवर्सल बेसिक इनकम की तुलना में बेहतर प्रस्ताव क्यों है, इसकी राह में मौजूद चुनौतियां क्या हैं आदि। तो एक एक कर हम इन सभी पहलुओं पर आएंगे, लेकिन उन पर बात करने से पहले यूनिवर्सल बेसिक इनकम को ठीक से समझ लेते हैं। तो यूनिवर्सल बेसिक इनकम कार्यक्रम को कई लोग एक ऐसा समाधान मानते हैं जो घटते नौकरी के अवसरों के कारण होने वाले संकटपूर्ण प्रभाव को कम कर सकता है। इसे गरीबी मिटाने के प्रभावी साधन के रूप में भी देखा जाता है। इस योजना के समर्थकों में अर्थशास्त्र के नोबेल पुरस्कार विजेता पीटर डायमंड और क्रिस्टोफर पिसाराइड्स के साथ उद्योगपति मार्क जुकरबर्ग और एलन मस्क शामिल हैं। यूनिवर्सल बेसिक इनकम सही अर्थों में देश के प्रत्येक नागरिक के लिए बिना शर्त निश्चित राशि का प्रावधान करता है। शायद इसलिए ही केन्या, ब्राजील, फिनलैंड और स्विट्जरलैंड सहित दुनिया भर के कई देशों ने इस अवधारणा को अपनाया है और अपनी आबादी की आय के पूरक के तौर पर यूनिवर्सल बेसिक इनकम लागू करना शुरू किया है। भारत के लोगों की विशाल क्षमता निर्माण और बुनियादी ढांचा निर्माण की जरूरतों को देखते हुए यूनिवर्सल बेसिक इनकम लागू करना अधिक उचित है।
क्योंकि निकट भविष्य में ऐसे कामों में ये बहुत से लोगों का समर्थन करेगी। चूँकि हम इस बात से अवगत हैं कि महामारी से पहले भी भारत हर महीने नौकरी के बाजार में प्रवेश कर रहे एक लाख से अधिक नौकरी के इच्छुक उम्मीदवारों के लिए आय का पर्याप्त अवसर खोजने के लिए संघर्ष ही कर रहा था। यूनिवर्सल बेसिक इनकम ऐसे उम्मीदवारों के लिए अल्पकालिक राहत दे सकती है। साथ ही उसे नए तरह के कौशल अपनाने या पुराने कौशल को ही अपग्रेड करने में मदद कर सकता है। 2016-17 के आर्थिक सर्वेक्षण और अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने एक बार अर्ध बुनियादी आय योजनाओं का प्रस्ताव दिया था, जो आबादी के शीर्ष एक चौथाई गरीबी और भूख से पीड़ित लोगों की समस्याओं को कम करने के प्रभावी साधन के रूप में काम कर सकती है। ऐसे यूनिवर्सल बेसिक इनकम की राजकोषीय लागत प्रति व्यक्ति सात हजार छह सौ बीस रुपए आंकी गई। अगर इसके दायरे में देश की पिछहत्तर फीसदी आबादी को लाया जाता है तो इसका राजकोष पर सकल घरेलू उत्पाद का तकरीबन पाँच फीसदी के बराबर भार बढ़ेगा। हालांकि परिणामी घाटे को संतुलित करने के लिए मौजूदा सब्सिडी कार्यक्रम में से कुछ को कम करने की जरूरत पड़ती, जो सरकार के लिए कठिन राजनीतिक निर्णय है। आर्थिक सर्वेक्षण द्वारा सुझाए गए आंकड़ों के मुताबिक लक्षित यूनिवर्सल बेसिक इनकम घरेलू आय में लगभग चालीस हजार रुपए सालाना की वृद्धि कर सकती है। इसके पीछे का कारण यह है कि औसत भारतीय परिवारों का आकार लगभग पाँच सदस्यों का है। बहरहाल यूनिवर्सल बेसिक इनकम कार्यक्रम के शामिल लागतों में राजनीतिक इच्छा शक्ति सबसे बड़ी लागत है और ये लागत अभी भी सबसे अधिक कमजोर है, इसलिए प्रस्ताव अभी तक ठंडे बस्ते में डाला है। चलिए अब इसके बाद ये जान लेते हैं कि यूनिवर्सल बेसिक इंश्योरेंस क्या है। तो यूनिवर्सल बेसिक इंश्योरेंस कुछ और नहीं बल्कि एक स्वास्थ्य बीमा योजना ही है। फर्क बस इतना है कि इस कार्यक्रम के जरिए स्वास्थ्य बीमा योजना को बड़े पैमाने पर लागू किया जाएगा। इसके दायरे में देश के तकरीबन सभी नागरिकों को लाया जाएगा और यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज मुहैया कराया जाएगा। इसके तहत देश के सभी व्यक्तियों और समुदायों की बिना किसी वित्तीय कठिनाई के स्वास्थ्य सेवाओं तक पहुंच तय की जाएगी। इसमें स्वास्थ्य तक पहुंच से लेकर उपचार, पुनर्वास और जीवन भर देखभाल तक जरूरी और गुणवत्तापूर्ण स्वास्थ्य सेवाओं का पूरा स्पेक्ट्रम शामिल है। इन सेवाओं को मुहैया कराने के लिए सुविधाएं, उन तक पहुंच और सामुदायिक स्तर पर उन्नत कौशल के साथ पर्याप्त और सक्षम स्वास्थ्य और देखभाल कर्मियों की आवश्यकता होती है। यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज रणनीतियां सभी को उन सेवाओं तक पहुंचने में सक्षम बनाती हैं जो बीमारी और मृत्यु के लिए अधिक जिम्मेदार रोगों का उपचार करती हैं। साथ ही सेवाओं की गुणवत्ता उन लोगों के स्वास्थ्य में सुधार करने के लिए पर्याप्त है जिन्हें ये पहले से प्राप्त है।
फिर सवाल है कि सरकारी या मुफ्त स्वास्थ्य सुविधाएं और यूनिवर्सल हेल्थ केयर सिस्टम के बीच फर्क क्या है। दरअसल मुफ्त स्वास्थ्य सेवाएं सार्वभौमिक स्वास्थ्य सेवाओं से अलग हैं। दोनों शब्दों को अक्सर ही एक दूसरे के स्थान पर इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन दोनों में कई अंतर हैं। मुफ्त स्वास्थ्य सेवा का मतलब है कि सभी नागरिकों को बिना किसी लागत या बहुत कम लागत पर स्वास्थ्य देखभाल सेवाएं मुहैया कराना, जबकि यूनिवर्सल हेल्थ केयर का मतलब एक ऐसी स्वास्थ्य देखभाल प्रणाली से है जो कम से कम 90% नागरिकों को कवर करती है और उसे अनिवार्य स्वास्थ्य बीमा उपलब्ध कराती है। इसका लाभ व्यक्ति न केवल सरकारी अस्पतालों में उठा सकता है, बल्कि किसी निजी अस्पताल में भी अपना इलाज करवा सकता है। अस्पताल में आए खर्च का भार संबंधित बीमा कंपनी उठाती है। इस तरह यूनिवर्सल हेल्थ केयर सिस्टम में लोग अपनी इच्छा और ज़रूरत के हिसाब से मनचाहा इलाज करवा सकते हैं। हालांकि ये बात अलग है कि उपरोक्त दोनों कार्यक्रम सब्सिडी वाले ही हैं, जिनका भुगतान आमतौर पर देश के नागरिकों से प्राप्त करों के माध्यम से किया जाता है और फिर स्वास्थ्य देखभाल के रूप में अपने निवासियों की स्वास्थ्य संबंधी जरूरतों पर सरकार भुगतान करती है। इसे अक्सर एकल भुगतानकर्ता प्रणाली कहा जाता है, लेकिन ये एकमात्र तरीका नहीं है। एक तरीका बीमा कवर भी है और शायद ये बेहतर भी है, क्योंकि एक देश में सार्वभौमिक स्वास्थ्य देखभाल के दायरे में स्वास्थ्य का बुनियादी स्तर भी हो सकता है और उन्नत स्तर भी। ये दोनों स्तर होने के बावजूद भी वास्तविक स्तर कुछ और भी हो सकता है। मतलब ये कि कुव्यवस्था की वजह से अधिकांश नागरिक अभी भी देखभाल के उचित मानक स्तर को सुनिश्चित नहीं कर पाते हैं और पूरक के तौर पर वैकल्पिक चिकित्सा बीमा खरीदते हैं। ऐसे में मुफ्त सार्वभौमिक स्वास्थ्य देखभाल ज्यादा सार्थक नहीं हो पाता। इससे बेहतर होता ये कि सरकार हेल्थ केयर के लिए यूनिवर्सल बेसिक इंश्योरेंस की व्यवस्था करती। तो अब सवाल है कि इतनी बड़ी आबादी के लिए इसे लागू कैसे करें? तो इस पर बात करने से पहले सामाजिक सुरक्षा जाल के प्रकार को समझ लेते हैं। दरअसल महामारी जैसी स्थिति में बुनियादी जीवन यापन की रेखा पर रहने वाले लोग, जिन्हें पहली कतार में रहने वाले लोग मान लेते हैं, आय में लगे झटके के चलते वे गिरकर क्रिटिकल सर्वाइकल लाइन या लाइन दो पर पहुंच जाते हैं। इसके बाद की गिरावट विनाशकारी हो सकती है, क्योंकि इससे एक परिवार गरीबी के जाल में फंस जाता है। इसलिए किसी भी स्थिति में लाइन दो से नीचे की गिरावट को रोकने की जरूरत है। सामाजिक सुरक्षा प्रणालियां लाइन दो पर रखे सुरक्षा जाल की तरह हैं। ये सामाजिक सुरक्षा जाल तीन प्रकार के हो सकते हैं। पहला, एक निष्क्रिय सुरक्षा जाल है जो लाइन एक से गिरने वालों को पकड़ता है और लाइन दो से नीचे गिरने से रोकता है, जबकि दूसरा एक सक्रिय सुरक्षा जाल है जो ट्रैम्पोलिन की तरह काम करता है, ताकि जो लोग उस पर गिरते हैं वे लाइन एक पर वापस जा सकें।
वहीं तीसरा एक प्रोएक्टिव सुरक्षा जाल है जो लॉन्च पैड की तरह काम करता है, ताकि जो लोग उस पर गिरें वे न केवल वापस उछलें बल्कि लाइन एक से भी आगे बढ़ें। पहले प्रकार का सुरक्षा जाल मूल रूप से एक सामाजिक सहायता कार्यक्रम है जो समाज के सबसे अधिक आय से वंचित वर्गों के लिए है, जबकि दूसरे प्रकार का सुरक्षा जाल एक अधिक खर्च वाली योजना है और वहीं तीसरे प्रकार का सामाजिक सुरक्षा जाल सबसे जरूरी विकल्प है, लेकिन इसके लिए अपार संसाधनों और संस्थागत क्षमता की आवश्यकता होती है। सामाजिक सुरक्षा के लिए आय रेखा के नीचे के लोगों को सामाजिक सहायता योजनाओं की आवश्यकता होती है। आय रेखा के ऊपर रहने वालों के पास स्वैच्छिक बीमा होना चाहिए। आमतौर पर सामाजिक सुरक्षा में मुख्य रूप से खाद्य सुरक्षा, स्वास्थ्य सुरक्षा और आय सुरक्षा शामिल होते हैं। भारत बड़े पैमाने पर सामाजिक सुरक्षा योजनाओं का संचालन करता है, जो किसी भी अन्य देश की तुलना में सबसे बड़ी संख्या में लोगों को कवर करती है। एक विशाल भौगोलिक क्षेत्र में फैले लाखों घरों में भारतीय सामाजिक सुरक्षा कार्यक्रमों का बड़ा दायरा है। उदाहरण के लिए भारतीय खाद्य सुरक्षा कार्यक्रम में 80 करोड़ से अधिक लाभार्थियों को एनएफएसए यानी राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम के तहत भारी सब्सिडी वाला खाद्यान्न उपलब्ध कराया जा रहा है। एनएफएसए दुनिया का सबसे बड़ा खाद्य सुरक्षा कार्यक्रम है। इसी तरह मध्याह्न भोजन योजना के तहत लगभग 12 करोड़ बच्चों को मुफ्त में दोपहर का भोजन उपलब्ध कराया जाता है। इसके अलावा कुछ राज्य सरकारों द्वारा चलाए जा रहे मुफ्त भोजन कार्यक्रम से लगभग 5 करोड़ लोग लाभान्वित होते हैं। फिर भी खाद्य सुरक्षा कार्यक्रम में वित्तीय स्थिरता और रिसाव से संबंधित मुद्दे हैं। वहीं स्वास्थ्य सुरक्षा के मोर्चे पर असंगठित क्षेत्र के लिए केंद्र सरकार की आयुष्मान भारत योजना उनचास करोड़ से अधिक लाभार्थियों को अपने दायरे में लेने की कोशिश कर रही है, जबकि संगठित क्षेत्र में केंद्र सरकार ईएसआईसी यानी कर्मचारी राज्य बीमा निगम और केंद्र सरकार स्वास्थ्य योजना चलाती है, जो क्रमशः तेरह करोड़ और चालीस लाख अभ्यर्थियों को कवर करती है। विभिन्न राज्य सरकारों द्वारा चलाई जा रही स्वास्थ्य बीमा योजनाओं में लगभग 20 करोड़ लोग शामिल हैं। केवल भारत में तकरीबन 11 करोड़ लोगों के पास निजी स्वास्थ्य बीमा है। इतने बड़े पैमाने पर मौजूदगी के बावजूद लगभग 40 करोड़ भारतीय किसी भी प्रकार के स्वास्थ्य बीमा के अंतर्गत नहीं आते हैं। जबकि बात आय सुरक्षा की करें तो ये सामाजिक सुरक्षा टोकरी में मौजूद सभी सुरक्षा से निपटने में काफी अहम रोल निभाता है। संगठित क्षेत्र के लिए तीन प्रकार की भविष्य निधि योजनाएं हैं। सामान्य भविष्य निधि, जिसका लाभ देश के लगभग दो करोड़ केंद्रीय और राज्य सरकार के कर्मचारी उठाते हैं। दूसरा ईपीएफ यानी कर्मचारी भविष्य निधि है, जिसका लाभ अन्य संगठित क्षेत्र के लगभग साढ़े छह करोड़ श्रमिकों द्वारा उठाया जाता है। जबकि तीसरा है पीपीएफ यानी पब्लिक प्रोविडेंट फंड, जिसका लाभ कोई भी भारतीय नागरिक उठा सकता है।
लेकिन इसमें ज्यादातर संगठित क्षेत्र का योगदान रहता है। गौरतलब है कि अभी देश में लगभग पाँच करोड़ से अधिक नई पेंशन योजना के ग्राहक हैं। बहरहाल, असंगठित क्षेत्र में प्रधानमंत्री किसान मानधन योजना और पीएम किसान योजना का लाभ करीब बारह करोड़ किसान उठा रहे हैं। अटल पेंशन योजना से चार करोड़ लोगों को लाभ हो रहा है। प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना में लगभग 50 लाख लाभार्थी हैं, जबकि व्यापारियों और स्वनियोजित व्यक्तियों के लिए राष्ट्रीय पेंशन योजना के तहत लगभग पचास हजार लाभार्थी हैं। असंगठित क्षेत्र का सबसे बड़ा आय सुरक्षा कार्यक्रम महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम के तहत लगभग छह करोड़ लाभार्थी हैं। तो सार ये है कि अगर सभी को मिला दें तो भारत में 50 करोड़ श्रमिकों में से लगभग 10 करोड़ के पास कोई आय सुरक्षा यानी पेंशन, ग्रेचुटी या अन्य आय कवरेज नहीं है। यूनिवर्सल बेसिक इनकम के समर्थक भारतीय अर्थव्यवस्था की अनौपचारिकता को देश में बेरोजगारी भत्ता जैसी योजनाओं को लागू करने में बाधा के रूप में बताते हैं। ऊपर से इसका भारी वित्तीय प्रभाव जो जीडीपी का साढ़े चार फीसदी से अधिक आंका गया है, दोनों मिलकर यूनिवर्सल बेसिक इनकम के प्रस्ताव को लागू होने से रोकते हैं। यूनिवर्सल बेसिक इंश्योरेंस को लेकर भी यही समस्या है। हालांकि मौजूदा योजनाओं की समीक्षा कर यूनिवर्सल बेसिक इंश्योरेंस कार्यक्रम को लागू किया जा सकता है। अब ऐसे में सवाल है कि जब इतनी सारी सामाजिक सुरक्षा योजनाएं चल रही हैं तो फिर यूनिवर्सल बेसिक इंश्योरेंस क्यों? यूनिवर्सल बेसिक इंश्योरेंस दो कारणों से एक बेहतर प्रस्ताव है। पहला ये कि भारत में जीडीपी के प्रतिशत के रूप में बीमा प्रीमियम की गहनता कई वर्षों से ताइवान, जापान और चीन में मौजूद क्रमशः सत्रह फीसदी, नौ फीसदी और छह फीसदी की तुलना में चार प्रतिशत के आसपास बनी हुई है, जो कि वैश्विक प्रतिस्पर्धा से काफी पीछे है। वहीं दूसरा ये कि हमारी अर्थव्यवस्था काफी हद तक अनौपचारिक बनी हुई है। उस अनौपचारिक क्षेत्र का डेटा अब व्यवसायों जैसे जीएसटीआईएन के माध्यम से और असंगठित श्रमिकों के लिए ई श्रम के माध्यम से उपलब्ध है। सरकार द्वारा हाल ही में की गई पहल के चलते जीएसटी पोर्टल में एक दशमलव तीन पाँच करोड़ पंजीकरण हैं, जबकि ई श्रम पोर्टल में अट्ठाईस करोड़ से अधिक। ऐसे डेटा पर ही आधारित एक सामाजिक सुरक्षा पोर्टल के प्रोटोटाइप के रूप में कर्नाटक सरकार द्वारा सामाजिक रजिस्ट्री पोर्टल कुटुंबा विकसित किया गया है, जो एक खाका के रूप में उपलब्ध है। जब तक भारतीय अर्थव्यवस्था में पर्याप्त संख्या में स्वैच्छिक बीमा कवरेज नहीं हो जाता, तब तक यूनिवर्सल बेसिक इंश्योरेंस कार्यक्रम के माध्यम से सामाजिक सुरक्षा को बढ़ावा दिया जा सकता है। ये बढ़ती स्वास्थ्य चुनौतियों को कम करते हुए भारत को स्वस्थ भारत, समृद्ध भारत बनाने की दिशा में बेहतर प्रयास हो सकता है। चलिए अब वक्त हो चला है आज के सवाल का। तो सवाल है, वर्तमान में मौजूद सामाजिक सुरक्षा योजनाओं पर गौर करते हुए यूनिवर्सल बेसिक इंश्योरेंस कार्यक्रम के औचित्य को समझाइए।